हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel Ncert Platform पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो प्रत्येक परीक्षा में बार-बार रिपीट होते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न देखते हैं, उज्ज्वल में कौन सी संधि है? उज्ज्वल में कौन सी संधि है? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या इनमें से कोई नहीं? तो उज्ज्वल का यदि आप संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगा? उत प्लस ज्वल। तो ता और जा मिलके यहाँ पर आधा जा हो जा रहा है, तो यह व्यंजन है, तो इसमें व्यंजन संधि है। व्यंजन संधि में एक नियम होता है कि यदि आधे ता के बाद, ता के बाद क्या क्या ला, जा या चा आए तो यह आधे हो जाते हैं। यह यहाँ पर द्वित्व आ जाता है, जैसे चा आएगा तो आधा चा हो जाता है, डबल चा हो जाएगा। सच्चिदानंद में डबल चा हो जाएगा, उल्लेख में डबल ला हो जाएगा, उज्ज्वल में डबल जा हो जाएगा। तो इस प्रकार से यह व्यंजन संधि हुई। लेखक के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? प्रत्यय वह होते हैं जो शब्द के अंत में लगते हैं। तो लेखक, लेखक के अंत में कौन सा लगाया? लेख प्लस अक, लेख प्लस अक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अक, लेखक। अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? निम्न में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? पूछा गया है कौन, जो, कोई, वह। इसमें से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम इनमें से है कोई। कोई एक प्रकार का अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। आंसू का बहुवचन क्या होगा? आंसू का बहुवचन क्या होगा? आंसुओं, आंसू ही होगा या आंसुएं या इनमें से कोई नहीं। इसमें जो बहुवचन होगा आंसू का वह होगा आंसुओं। आंसुओं पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। रेलगाड़ी शब्द किस प्रकार का है? तत्सम, देशज, संकर या इनमें से कोई नहीं। रेलगाड़ी दो शब्दों से मिलकर बना है, रेल प्लस गाड़ी, रेल और गाड़ी। तो इसका मतलब यह दो से मिलकर बना है, इसीलिए यह संकर शब्द हुआ। संकर शब्द है रेलगाड़ी। वाक्यांश के लिए एक शब्द, वह बालक जिसे गोद लिया गया हो उसके लिए एक शब्द क्या है? दत्तक, अंकित, पोरस या ऋतुआ। तो जिसे गोद लिया गया हो उसे क्या कहा जाता है? दत्तक कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? ग्रुप की बात पूछ, पूछी जा रही है, समूहवाचक प्रत्यय नहीं है। लोग एक प्रकार का समूह है, गण, गण भी एक प्रकार का समूह है, वर्ग, वर्ग भी एक प्रकार का समूह है, लेकिन प्रेस एक प्रकार का समूहवाचक प्रत्यय नहीं है।
हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? छोटा आ, बड़ा आ, छोटी बड़ी, छोटा उ बड़ा उ या फिर अंग और आहा। तो जो अयोगवाह वर्ण है वह है अंग और आहा। ऑप्शन नंबर चौथा बिल्कुल सही है। मजिस्ट्रेट शब्द किस प्रकार का है? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। मजिस्ट्रेट शब्द अंग्रेजी भाषा का शब्द है, यह विदेशज शब्द है। आदर शब्द से विशेषण क्या बनेगा? आदरपूर्वक, आदरणीय, आदर सहित या इनमें से कोई नहीं। आदर से विशेषण जो बनेगा वह होगा आदरणीय। ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। रिक्त स्थान पर उचित शब्द का चयन करना है। यहाँ पर जो रिक्त रिक्त स्थान दिया गया है, दिया से पहले यहाँ पर क्या आएगा? न्यायालय ने अपराधी को मुक्ति का क्या निर्देश दिया, आदेश दिया, निर्णय दिया? तो न्यायालय ने अपराधी की जो मुक्ति का आदेश दिया था। ऑप्शन नंबर दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। संबंधवाचक सर्वनाम बताएँ। संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा है? कोई, कौन, जो या वह। तो संबंधवाचक सर्वनाम है जो, जिसका संबंध जैसे कि मैंने सेब खाया जो दस रुपए का था, तो सेब का संबंध रुपए से है, तो संबंधवाचक सर्वनाम हो गया जो। व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? भाववाचक, संज्ञा, विशेषण या क्रिया। व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द एक भाववाचक संज्ञा है। अगला प्रश्न, जातिवाचक संज्ञा किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? जातिवाचक संज्ञा के द्वारा किस शब्द की, नहीं ये थोड़ा गलत है, इसमें क्या हुआ है, इसका जो विकल्प था ये चौथा वाला विकल्प था यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा, और एक ऑप्शन था ऊपर भाववाचक संज्ञा, तो उसका तो हो गया भाववाचक संज्ञा। ये शब्द यहाँ से अलग है। इस अगला प्रश्न है, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? इसमें पूछा जा रहा है किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? अभियोग, व्यायाम, अपमान या इनमें से कोई नहीं। प्रत्यय से हुई है तो इसमें प्रत्यय शब्द के अंत में लगते हैं, तो इसमें कौन सा होगा? इसमें अप उपसर्ग है, व्यायाम इसमें कोई प्रत्यय नहीं है, अभी अभी में अभियोग में अभी उपसर्ग है। इसका सही उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा अघोष वर्ण है? अघोष वर्ण पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा है? छोटा आ, ज, ह या सा।
अघोष वर्ण वो होते हैं जिनमें हमारा स्वरयंत्र कंपन नहीं करता है। तो हमारा स्वरयंत्र किसमें कंपन नहीं करेगा? हमारा स्वरयंत्र सा के उच्चारण में कंपन नहीं करेगा, इसलिए यह अघोष वर्ण है। निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द है। संयोग संयोग में स, सम उपसर्ग लगा हुआ है। विदेश विदेश में वी लगा हुआ है। अत्यधिक अत्यधिक में अति लगा लगा हुआ है। और सुरेश में कोई भी उपसर्ग नहीं लगा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसे प्रत्यय कहा जाता है, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं। कौन सा उपसर्ग आचार के पूर्व लगाने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाएगा? अब पूछा जा रहा है किसे आचार के आगे लगा दिया जाए तो वह जुल्म हो जाता है। निराचार, दुराचार, अनाचार या अत्याचार। तो अत्याचार का अर्थ जुल्म होता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर चौथा बिल्कुल सही हो जाएगा, अत्याचार, अति इसका सही उत्तर हो जाएगा। मनोरम का संधि विच्छेद क्या है? मनोरम का संधि विच्छेद, मना धन ओरम, मन प्लस रम, मनो प्लस रम, मनः प्लस रम। इसका जो सही उत्तर है, इसमें विसर्ग संधि होती है, इसका सही उत्तर होता है मना धन रम। विसर्ग अ की मात्रा में बदल जाती है। करुण का विलोम क्या होता है? निष्ठुर, कोमल, कठोर या इनमें से कोई नहीं। करुण का विलोम इसमें से जो सही है वह है निष्ठुर। करुण का अर्थ है एक तरीके से दयावान और निष्ठुर का अर्थ है जो दया ना करे। दो या दो से अधिक मिल, मिलकर बने हुए सार्थक शब्दों को क्या कहते हैं? जो शब्दों के मिलने से बने हुए सार्थक शब्द होते हैं उन्हें समास कहते हैं। जो शब्दों के मिलने से, यहाँ पर शब्द है, यदि यहाँ पर वर्ण दिया हुआ था तो उन्हें संधि कहा जाता। मानव शब्द से विशेषण क्या बनेगा? मानव से विशेषण क्या बनेगा? मनुष्य, मानवीकरण, मानवता या मानवीय। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा मानवीय। अगला प्रश्न, उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्द के आरंभ में, शब्द के मध्य में, शब्द के अंत में या इनमें से कोई नहीं। शब्द के आरंभ में उपसर्ग का प्रयोग होता है और शब्द के अंत में प्रत्यय का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न, वस्तु, स्थान, भाव या विचार घोतक शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या विशेष्य। तो वस्तु, स्थान, भाव या विचार के घोतक शब्द को संज्ञा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण चार प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा।
लास्ट प्रश्न आज की वीडियो का, मैंने कहा कुछ और उसने सुना कुछ और, यह कैसा वाक्य है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, इनमें से कोई नहीं। तो यह एक प्रकार का मिश्र वाक्य है। ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही है। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और यदि कोई प्रश्न पूछना चाहते हो तो कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।